नमस्कार साथियों, अब्जेक्टिव प्रसंदारा में आपका स्वागत हैं, तो अपने पिछले जो क्लास में राजस्तान का बोतिक परिचे का पार्ट, बोतिक शुरूप का पार्ट वन पढ़ लिया था, और आज है वो इनका पार्ट टू है, और ये जो टोपिक है वो पस परिचर के लिए भी अतिमात उप्वूण, तो पसुपरिचर की जो भी त्यारी कर रहे हैं, उनके लिए भी ये जो प्रशन है, वो इंपोर्टनेट होने वाल, तो चलते हैं, करतें क्लास की शुरूवात, और लीजी, पहला प्रशन, पहला प्रशन, राजस्तान, राजस् उत्खात भूमी, यानि बेर्लेंट टोपोग्राफी के नाम से जाना जाता है, राजस्तान का कौन सा भाग, कौन सा छेतर है, वो बियर्ट, डाग या उत्खात भूमी के नाम से जाना जाता है, चंबल बैसिन, बनास बैसिन, बान गंगा बैसिन, या माही बैसिन, कौन सा चेत्र है वो उत्खात भूमी के नाम से जाना ज़रा है सरो परतम तो इन चारों की बात करें इन चारों की तो ये चारों किस भूतिक परदेश किस भूतिक परदेश के बाग है इसके बारे मैं बात करना और डांग उत्खात भूमी की बात करें बीहड भूमी की किस की बीहड भूमी माने तो बीहड क्या है बीहड क्या है नदी के अवनाली का अपरदन से कैसे अवनाली का अपरदन से बने उबड़ खाबर भूमी अवनाली का अपरदन से से बनी उबड़ खाबर भूमी उबडखाबड भूमी बीहड कहलाती है बीहड किसे कहता है अउनाली का अपरदन से बनी उबडखाबड भूमी है उसे बीहड कहा जाता है अब देखो बीहड डांग डान या बीहड की बात करें सबसे पहले डान बीहड की सरवादिक बीहड सरवादिक बीहड राजस्तान में अगर दे के सरवादिक बीहड भुमी तो वो है सवाई मादोपूर वे दोलपूर में किस छेत्रों में सवाई मादोपूर वे दोलपूर में इन दो जिलों स्वई मादोपूर वे दोलपूर स्थरवादिक बीहड की बात करें तो स्वई मादोपूर वे दोलपूर छेत्रों में अब बात करें आगे तो देखें बीहड के बात डांग है डांग की राणी के नाम से किसे जाना जाता है वो है करोली किस को करोली को जाना जाता है किस को करोली को जाना जाता है क्या डांग का राजा किस किसे का जाता है दोलपूर को किस को का जाता है दोलपूर डांग का राजा दोलपूर ठीक है इसी बीएड को इसी बीएड घुमी को डाकों की सरण इस्तली किसकी डाकों की डाकों की सरण इस्तली भी कहा जाता है डाकों की सरण इस्तली किसको इसी बीएड बाग को डाकों की सरण इस्तली कहा जाता है बीहड भूमी को डाकों की सरण इसली भी का जाता है अब बात करें कि सर्वधिक बीहड या बीहड के नाम से तो वो है चंबल वैसिन कौन सा बैसिन चंबल बैसिन है वो बीहड के नाम से विक्याद किसके बीहड बीहड के नाम से जाना जा लिए अगला प्रश्ण आगला प्राश्णा क्या है राजस्तान में कितने परकार की जलवायू प्रिस्तितियां पाई जाती हैं चार पांच नो और साथ कितने परकार की जलवायू प्रिस्तितियां राजस्तान में पाई जाती हैं कितने परकार की है राजस्तान में पांच परकार की कितने परकार की पांच परकार की जलवायू प्रस्तितियां पाई जाते हैं कौन कौन सी है तो जलवायू प्रदेश जलवायू प्रदेश की बात करें अपन तो सबसे पहला सबसे पहला आता है सुस्क जल्वायू प्रदेश कौन सा सुस्क जल्वायू प्रदेश कौन सा प्रदेश सुस्क जल्वायू प्रदेश और यह चेतर कौन सा है अपन के जसल मेर बाढ मेर फलोदी वाला चेतर जो है बिकनेर वाला वो है सुस्क जल्वायू चेतर यह उसतन वर्षा है वो 20 cm अधिया नगतactor right now, दूसरा चत्र अधिबर है वह अर्द शुष्क कौन सा प्लिफ सा है ऐद। को झलवा ूपदेस में आद सुष्क चलवाय कर देस अर्ध सौप प्रदेस किए वर्षा की मात्रा होती है और यह अगर वनस्पती की बाद करें तो वहु lifesae इसे ज़ंफ़ाइट भी कहा जाता है से इससे प्रदेश के अंत्रकत कौन कोंसे चयाते हैं तो वह देखो अरावली के पूर्वी यह जैपूरके आस पास का चेट आरावली के पूर्वी वह उत्रोप争 चयाते है यह लिके पूर्वी अ म lég search पूर्वी यानि जैपूरके उत्री बाग जेपूर के उत्री जो बाग है जैसे अभी खेरतलती जा रहा है अलवर है जेपूर है और ये वाले छेतर है कोर्ट मुतलि बेरोड ये छेतर उपादर जल्वायू परदेश के अंतरगर आता है चोता आगर बात करें चोता छेतर चोता छेतर है वो आदर कोन्सा आदर जल्वायू छेतर आदर जल्वायू छेतर या परदेश और लास्ट है वो है पांसवा अत्थि आदर जल्वायू परदेश जल्वायू प्रदेश और इसके अंतरगत हाड़ोती वाला छेतर आता है अतियादर जलवायू के अंतरकत हाडोती वाला चेतर यानि ये वाला चेतर कौन सा? जालावार जालावार वाला चेतर कौन सा? जालावार और ये बुंदी कोटा वाला और यहां अगर वर्षा की बात करें तो वर्षा कितनी है? औसत सो सेंटिमेटर और सथ कितनी हैं अतियादर में सो सेंटिमेटर और सथ वर्षा सो सेंटिमेटर और अधर जलवायों में अगर करें तो साट से 80 cm वर्षा की मात्रा होती है और अगर अतियादर में सरवादिक अधरता है वो इसमें अब दो चीज और देखू एक 25 cm वर्षा रेका 25 cm वर्षा रेका ये इसका क्या काम है ये रेगिस्तान को किसको रेगिस्तान को दो बागों में बांती है रेकिस्तान को दो बागों रेकिस्तान को दो बागों में बांती है कौन से भाग है सुस्क और अर्ध सुस्क दो बाग कौन कौन से हो जाएंगे एक तो सुस्क हो जाएगा और दूसरा अर्ध सुस्क यानि सुस्क वर अर्ध सुस्क सुस्क वह अर्ज सुस्क यह दो बाग इन में बांडते हैं ठीक है? हाँ यह हो गया 25 cm वर्षा रेका आप देखो एक है अपनके 50 cm वर्षा रेका कौन सी है? 50 cm वर्षा रेका यह का यह राजस्तान को दो बागों में बांडती है इसको राजस्तान को वह दो बागों में बांडती है है तो यह हो गया अपनके यह बागों जल्वाईव परदेश की बात करें यह जल्वाईव परस्तितियां तो उन में देखो जल्वाईव में सुस्प जल्वाईव परदेश 5 परकार के होगे टोटल 5 कितनी परकार की परस्तितियां पाए जाती है? 5 परकार यहां कि एक्सांस यह स्तिति देखो यहां समुद्रतर से दूरी इन सभी के कारण यह जो प्रिशितिया है वो पांचों अपन के यहां पाए जाती है तो लोग इस्तित बढ़ते हैं लक्त नैक्स्ट परसहें क्या है गोकुंद्रा से कुम्बलगट के मद्य इस्तितल प्थार कहलाता है जहां सेत से कुंबलगट गोगुंदा कहां परें उदेपुर गोगुंदा कहां परें उदेपुर कुंबलगट राजसमंद कहां परें राजसमंद गोगुंदा से कुम्बल गड़ के मद्ये इस्थित पठार क्या कहलाता है तो देखे पठारों के नाम कौन सा मेसा का पठार, लसाडिया का पठार, बोराट का पठार या फिर उपरमाल का पठार कौन सा पठार कहलाता है कौन सा गोगुंदा से कुम्बलगिट के मद्य इस्थित पठार कहलाता है, कौन सा हो गया, बोराट का पठार, कौन सा पठार कहलाता है, बोराट का पठार, अब देखो मेसा का पठार, सबसे पहले बात कर लेते हैं, पठार, पठार में मेसा का पठार, कौन सा मेसा पठार, क साम पर हैं चित्तोड और इसकी अगर मुझे देखें तो है छेस्सो बीस कितनी छेस्सो बीस मिटर ठीक है और इसके बारे में एक और हैं चित्तोड का जो दूर्ग है वो इसी पठार परिश्थित है चित्तोड का जो दूर्ग है चित्तोड का दूर्ग वो मेसा के पठार पर इस्तित है इसे पठार पर इस्तित है जो दूर गया है वो इसी पठार पर इस्तित है आज तो लिकोर छाथी मेरिया ठीक है और आगे देखो यह हो गया फिर दूसरा पठार दूसरे यहां आया लसाडिया जो अपने पिछले जो पहला दिया था उसमें पढ़ लिया था लसाडिया पठार कहां से कहां तक प्लसाडिया पठार कहां पर है जे समंद जील कहां है जे समंद जील के आसपास का कटा पठाब क्टाब पठार और अगर जे समंद जील पूचे तो है कहां पर यह से लूम ऑनगे जिस में कहांद पर है गर फचिक किस जल्यम है सलूम ऑनगे उपर माल पठार उपर माल पठार इस पठार की अगर बात करें तो यह कहां से बहस रोड़ गड़ से बिजोलिया था इस रोड़ जो कि चितोड में कहा है बहस रोड़ गड़ तक विस्तार इस पठार का विश्तार कां से कहां तक है बहस रोड़ गड़ से बिजोलिया था ठिके आगे दो चोताः चोते में आता है क्रास का वे कांकन वाड़ी कौन सा क्रास का वे कांकन वाड़ी पठार क्रास का वे कांकन वाड़ी पठार ये कहां पर है तो ये है अलवर के इंदर कहां पर है अलवर कहां सरीष का अभियारान इसी में सरीष का अभियारान ठीक है ठीक है स्रिष का अभ्यारणी आगे एक है मान देशरा कौन सा मान देशरा पठार मान देशरा पठार यह कहां पर है यह भी भेंस रोडगड में भेंस रोडगड काहँ पर है पठार पठार के बात करें तो दो अपनके महतुपन पठार एक तो उडिया कौन सा उडिया पठार एक तो हो गया उडिया पठा उडिया पठा तेरे सो साथ मीटर ठीक है है कहां पर सीरोई में कहां है सीरोई यहनि माउंट आबू ठीक है सात्वा मानो आबू पठा कौन सा आबू पठा अबू का पठा यह कहां पर है इसकी अगर हाइट दे को तो बारेशो मेटर यह भी सीरोई में है यह भी सीरोई में है ठीक है हो गया इसका उतर हो गया बोराट का पठा लिए इसके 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 आपके चलो नेक्स्ट परसन next person क्या किता है दक्सिन पूर्वी पठार यानि हाडोति के संदर में निम्ण लिकित कत्नों पर विचार कीजिये किसके बारे में दक्सिन पूर्वी पठारी जो परदेश है उनके बारे में और निम्ण गतन जो ये 4-5 नांज कथन देखें इन पर विचार किजे और पहला कथन क्या यह तृटेसिय स्काल में निर्मित हैं धूसरा क्या यह प्राति गोंड वाना घुमी का उसे असमाना जाता है कि सुमी का गौण वहना तीसरा यह 6.89 भाग पर विश्त्रत हैं जिस पर राजिय की लगबग 11% जनसंग्या निवास करती हैं कितने परचिसत 6.89% भू भाग पर 11% जनसंग्या निवास करती हैं चोथा इसका डाल उत्तर पूरू से दक्सिन पस्चिम की ओर है यह राजस्तान के दक्षिन पूर्वी भाग में इसकी तर है यह पठार यानि हाडोती पठार के संदर्प में कौन सा कतन सत्य है ठीक है देखो कौन सा है लगाओ पहला है यह क्रिटेसियस काल में निर्मित है यह सही है यह क्रिटेसियस काल में निर्मित है दूसरा ये प्राचिन गोडवाना भूमी ये गोडवाना भूमी के अउसेस हैं कल पिछली क्लास में बताया था एक तो गोडवाना भूमी के अउसेस और एक टैतिस सागर गोडवाना भूमी गोडवाना लेंड और एक टैतिस सागर के अउसेस ठीक है चारो भू बाग के बारे में टेथिस सागर अब कौन-कौन से ये हैं कौन-कौन से वो हैं देख लाएं कौन-कौन से भाग गौडवना लेंड के और कौन-कौन से जो बोतिक प्रते से वो तेटि सागर के उससे मानेज़त ठीक है 6.89 बू भाग पर विश्रित है जिस पर राज़िये 9 राज्शे पर रमाश करती है करती है इतने 6.89 पर 30 बू भाग पर 16 इस बाग मेaking निवास करती यह साiggalie ठीक है और भी ऑप्शन्स आई आगे दो को इसका डाल उत्तर पूरू कहां से उत्तर पूरू से दक्षिन पस्चिम के और ना यह खोटा हुए है इसका डाल क्या है उत्तर पूरू से दक्षिन पस्चिम के और नहीं है ठीक यह दो को अगला यह राजस्तान के दक्षिन पूर यह जो बाग है यह वाला यही इस्तित है ठीक है चालो मिटा गई इसको तो यह भी क्या है कतन सही तो देखो अपन के कतन एक सही है दो सही है तीन सही है और पांस सही है यहां पहले option में दे रहा है एक दो तीन चार पांस सही है तो पांच option अपन के सही नहीं और दूसरे में क्या दे रहा है दूसरे में दे रहा है एक दो तीन वे पांस सही है यह घतन सही है फिर तीसरे में दे रहा है केवल एक पांच केवल एक वे पांच तो यह तीन नमबर त अपन को सिधा सही दिख रहा है फिर देखो केवल तीन वे चार सही केवल तीन वे चार सही तो इसका उत्तर क्या हो गया ब अब इसके ढाल की बात करें इसका दक्षिन पूर्वी पठारी प्रदेश इसका ढाल अगर इसके ढाल की बात करें तो यह होगा कहां से दक्षिन से दक्षिन से उत्तर वे उत्तर पूरू के हो पूर्व की ओश चलो इस भोतिक बाग में क्या सबसे ज्यादा नदियां भी इसी में सरवादिक नदियां वाणा यह यह है शरवादिक नद्यों वाणा बोतिक बाग विपाग यह है ठीक है चलो next अगला प्रस्पा क्या कह रहा है राजस्तान में सरवादिक वर्षा मांसुन की किस साका से होती है बंगाल की खाड़ी अरब सागर या भुमदिय सागर या इन वैसे कोई नहीं राजस्तान में सर्वादिक वर्षा किस मांसुन से होती है किस से होती है वो है बंगाल की खाड़ी किस से होती है बंगाल की खाड़ी राजस्तान में सर्वादिक वर्षा बंगाल की खाड़ी मांसुन से राजस्तान में सर्वातिक वर्षा वर्षा बंगाल की खाड़ी मानसुन से होती है किसे होते हैं बंगाल की खाड़ी के मानसुन से होती है सर्वातिक वर्षा बंगाल की खाड़ी मानसुन से होती है अब राजस्तान में सर्वातिक वर्षा या औसत वर्षा कितनी है अगर राजस्तान में औसत वर्षा पूचें औसत वर्षा की मात्रा तो वो है सत्ताउन पाइंट पांस परतिसाद ठीक है इतना सत्ताउन पाइंट पांस परतिसाद और सत वर्षा सर्वादिक वर्षा सर्वादिक यानि बंगाल की खाड़ी से सर्वादिक वर्षा बंगाल की खाड़ी से सर्वादिक वर्षा से सर्वादिक वर्षा कहा होती है अरावली के पूरू में कहा होती है अरावली के पूरी बाग में बाग में ठीक है चल अब आगे राजस्तान में अगर पूचा जाए सर्वादिक वर्षा वाला इस्थान या सर्वादिक वर्षा वाला जिला अगर सर्वादिक वर्षा वाला जिला अगर सर्वादिक वर्षा वाला जिला अगर पुछें कितनी हो जाते हैं और सतन सो सैंटिमेटर कितनी सो सैंटिमेटर नियूनतम वर्षा वाला वर्षा वाला वह जैसल में कौन सा है जैसल में कौन सा है जैसन में अच्छा अरब सागर से राजस्तान में वर्षा सबसे पहले कहा होती है अरब सागर से अरब सागर से वर्षा होती है राजस्तान में ठीक है अरब सागर से वर्षा सबसे ज्यादा दक्सीनी राजस्तान में होती है कहां होती है दक्षिनी राजस्तान में कहां होती है दक्षिनी राजस्तान अरुब सागरिय मांसुन परवेश कहां करता है अरुब सागरिय मांसुन अरुब सागरिय मांसुन की अगर बात करें तो यह राजस्तान में बासवाडा से परवेश करता है चाहना से करता है वहां सवाड़ा से रजस्तान में प्रवजज करता है अ भात करें वर्षा रितू में राज़स्तान में अगर बारिष की बात करें तो 90-95 पर तिसत बारिष 90-95 पर तिसत बारिष 이제 किस में ? वर्शा रितु में नब्य से पंजानुंवे पर्थिसत वर्षा है व किसमें लुख रेतु में । होती है चलो तो आगे हो राजस्तान में माउट का समंध्र है किसे 10 विक्षोव ना कि विक्षोव ठीक है विक्षव विक्षॉप ठीक है राजता में माउट किसका माउट का समन्द माउट क्या है दक्स्चिमी विशॉप से होने वाली वर्षा दक्सिन होने वाली वर्षा माउट के बारें के माउट क्या है माउट Ceyled जुर्वात चक्रवाद जुर्ण वर्षा कि माउट क्या है? बुम्यदी जागी है चक्रवाद से होना वाली वर्षा किस रित्यों में होते हैं? माउट को golden drops भी आता है क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है golden drops भी भी कहा जाता है क्या कहा जाता है golden props भी कहा जाता है अच्छा यह किस फसल के लिए लाबदाई गये यह किस फसल के लिए लाबदाई गये तो वो है रभी की फसल के लिए रभी की फसल के लिए लाबदाई कौन सी फसल रभी की फसल के लिए लाबदाई रब्वी की फसल के लिए लाबदाई गये ठीक है चलो फसल हो गया रब्वी की फसल कौन सी फसल अगर परवा ने कोई फसल बताई जाये तो वो है ग्याउं किस फसल के लिए ग्याउं के लिए ग्यों जो है उनके लिए ग्यों की फसल के लिए लाबदाईगे उसके लिए लाबदाईगे अच्छा इससे वर्षा कहा होती है मावट की वर्षा होती कहा है और इसका उत्तर हो जाएगा अपन के पक्सचिमी विशो बहुं सा पक्सचिमी विशो इससे राजस्तान नहीं भारत में इससे भारत में बारत के उत्तर पस्चिमी इलाकों में बारिस होते हैं बारिस होती हैं कहां होती है उत्तर पस्चिमी बाग में बारिस होती है अब इसके बारे में और यह राजस्तान से राजस्तान के पस्चिमी बाग ये राजस्तान के पस्चिमी बाग से प्रवेश करते हैं अब बात करें यहां आपने लिका रभी की फसल के लिए राबदाई किस फसल के लिए रभी की फसल के लिए राबदाई तो रभी की फसल कब बोई जाती है रभी की फसल रभी की फसल की बात करें तो यह कौन सी फसल होगी कौन सी होगी जिसको अक्टूबर से अक्टूबर नॉम्बर ये दिसंबर मैं बोया जाता है अक्टूबर से नॉवंबर और कभी-कभी दिसम्बर तक मान ले नॉवंबर तक बोई जाती है में बोई जाती है ठीक है रभी की फसले कौन से होते हैं अक्टूबर नॉवंबर में बोई जाती है और अप्रेल मही में काट ली जाती है कटई की बात करें अगर अप्रेल से जून तक कब तक अप्रेल से जून तक इसको कार्ट लिया जाता है कौन-कौन सी फसले इसके अंदर आती है यानि जो सर्दी की रितु में यह उनालू फसल कौन सी है उनालू फसल कॉन सी मानि आती है उनालो फसल और उनालों कौन-कौन सी आती है जीरा हो गया सर्शो और सर्दी की यह तैació जो है यह जो सारी फसल यह इसमा ही आती है यह सारी यह सारी माउट माउट कौन क्या होता है गुमदिय सागरिय चक्रवार से होने वाली वर्षा इसे गोल्डन ड्रॉप्स भी कहा जाता है रभी की फसल के लिए लाब्दाइग होती है इससे उत्तर पस्चिमी बाग में बारिस होती है किसके बारत के उत्तर पस्चिमी बाग में बारिस ह करते हैं इसलिए कहा जाता है कि पक्ष्चिमी विक्षोब इसका नहां ओके चले नेक्स्ट हाँ आगे अगला प्रस्व जब उपजव भुमी बंजर में रेतिली मिट्टी में परिवर्तित हो जाती है तो उस क्रिया को क्या का जाता है जब जब बंजर भुमी है रेतिली मिट्टी में परिवर्तित हो जाती है तो उस क्रिया को क्या का जाता है दुर्विकरण वनिकरण मुरुस्तलीकरण या चट्टानीगरण क्या का जाता है दियो उतर क्या का जाता है मुरुस्तलीकरण क्या का जाता है मुरुष्टली करन के कारण देखो अगर मुरुष्टली करन के क्या कारण मुरुष्टली करन के कारण कारण अगर पूछे तो देखो नंबर वन क्या हो जाएगा अत्ति चारण पस्मों का अत्ति चारण क्या हो गया पस्मों का अत्ति चारण दूसरा वर्षा की कमी क्या हो गया वर्षा की कमी ठीक है तीसरा अंदा धुंद कटाई पैड़ों की अंदा धुंद कटाई यह सब क्या कारण किस में आज आते हैं कि चोता है अप्रदन हो गया वो तो अप्रदन इसमें याद आएगे लिए कि चोता है कि जल्वाई विश्ट अप्रदन हो गया वर्षा की कमी होगी अंदा धुंद कटाई होगी यह जल्वाई यह नहीं वां जल्वाई प्रदन के कारण क्या हो सकते हैं कि लागला ते तक स्ब्से आध्र जेश्टान का सबसे आध्र जिल्वाइस तक अ कौन साथिस्तान का सब से अध्र जिल्ल अन्जिलीन आध्र जिल्वाई 이제 रजक्य में कौन सा जिल्ला है सबसे अद्र जिल्ला है तो वो है जालावार कौन सा जिल्ला है राजस्तान का सबसे अद्र जिल्ला जालावार देख सबसे अद्र जिल्ले की बात करें तो राजस्तान का सबसे अद्र जिल्ला है सबसे अद्र जिल्लान वो है जालावाड यह तो हो गया कौन सा है जालावाड ठीक है दूसरी बात है अगर पूछे राजस्तान का न्यूंतम आद्र न्यूंतम आद्र जिल्ला न्यूंतम आद्र जिल्ला ठीक है उसको क्या कह सकते है अपन सुस्क जिल्ला या सुस्क जिल्ला वो न्यूंतम सुस्क नहीं है सुस्क जिल्ला न्यूंतम आदर ता मलब सुस्क हो गया सुस्क जिल्ला वो है अपनके जैसल में कौ ठीक है? तीसा. राजस्तान का सबसे आद्रुस्तान. सबसे आद्रुस्तान. अगर इस्तान की बात करें, कौन सा आद्रुस्तान? तो है माउंट अबू. कौन सा है? माउंट अबू. माउंट अबू कि क्या हो रहा रहे माउंट अबू ठीक है और अगर यहीं पूछ ले राजस्तान का नियूंतम अद्र इस्तान राजस्तान का नियूंतम अद्र या माने तो सुस्क इस्तान कौन सा सुस्क इस्तान तो वो है फलोदी कौन सा है फलोदी जो अभी जिल्ला है जिल्ला है फलोदी तो इसका उतर हो गया सबसे अगर बात करें तो वो है जालावार कौन सा जिल्ला हो गया जालावार या सब्सरवाद एक वर्षा भी यहां होती है नियूंतम अद्र ठीक है हो गया ने पर राजस्तान में ग्रीस में रितु में इसमें ग्रीस रितु में चलने वाली गरम ढूल भरी खवाओं खवाएं क्या कहलाथी ग्रिस्म रितु यानि गरमी में जो जबरदस्ट आन दिया चालना है उसे क्या कहा जाता है है कि कि पस्ची में रहते हैं उनके खाना खाना भी हराम है इन आन्दियों की विदे से तो ये क्या कहलाती है रू क्षपीया जो इंटियों धरिख डाने कि नंस जगें रेद आती हैं यह यह सबसे गरम जो पहुने होती है ठीक है दूलबरी आंध्या है वह है क्या है अपन के लूप अब बात करते हैं यहां पूर्वाई क्या करते हैं पूर्वाई क्या है तो देखो नाम से ही पता चल गया पूर लगया है पूरू की दिशा से इससे पूरू दिशा से चलने वाली पवन पूरू दिशा से चलने वाली पवन वाली पवन क्या कहलाते हैं पूर्वाई पूरू दिशा से चलने वाली पवन पूर्वाई कहलाते हैं बबूलिया ग्या है बबूलिया बतूलियो मारवाड़ी में कहते है बतूलियो ये जब आता है ना तो बीच में से सेंटर बना के ऐसे कुर्षिया सारी चीजे उठा लेता है कई बार सादियों में आ जाता फिर तो हालत खराब बबुलिया क्या है बबुलिया समहनिये पवनों का समहनिये पवनों का भवर ठीक है समहनिये पवनों का भवर यह बवंडर की तरह आता है और उचके सेंटर में कोई चीज अगर आ गई सेंटर में कोई चीज आ गई तो वो सीधी उपर ही जानी है उपर ऐसे नहीं कि पूरा उपर ही चली जाए ठीक है क्या कहलाते है बबुल्या एक आपने नाम सुनाओगा पच्छवा कौन सी पवने पच्छवा पच्छवा या पच्छवा ठीक है ये किस दिशा से पस्चिम दिशा से चलने वाली पवने पच्छिम दिशा से चलने वाली पवने हैं वह क्या कहलाते है पच्छवा और भी पवनों के नाम है जो आप अगर बुजूर्गों के पास बैठोगे लादा लादी के पास तो वह नाम बता देंगे बहुत सारी बहुत सारी पवने होती है जैसे आपन के यहां सूरिया नाम कभी सुनाई होगा शूरिया पवन ठीक है नाम सुन लेना सूरिया ठीक है पर पुर्वाई पुर्वाई तो आपने ले लिए पुर्वाई का नाम सबसे ज्यादा चिक्र होता ठीक है फिर देखो धरा हो यह पहुणे इस्ताने नाम है इनका और यह बुझरगों को सबसे ज्यादा पता होता है चलो हो गया चलते आगे अगला प्रशन हां, राजस्तान में मुख्यत है, कितनी रित्वें पाई जाती है, रित्वे राजस्तान में मुख्यत है, कितनी रित्वें पाई जाती है, अब रित्वों के बारे में बात करने हैं, कौन सी रित्वें कितनी 4, 3, 5 और 2 राजस्तान में रित्वें तीनी बाइद हैं कितनी तीनी रित्वें मुक्यत हैं रित्व की अगर बात करें राजस्तान में रित्वें ठीक है तो पहली रित्व कौन सी हो गई पहली हो जाएगी अपने ग्रीश्म रित्व कौन सी रित्व ग्रीश्म रित्व ठीक है इसका समय है कब से कब तक मार्च से जून तक कब से मार्च से जून तक कब से कब तक मार्च से जून तक ग्रिस्म रितू मार्च से जून तक ग्रिस्म रितू दूसरी आती है इसके ज़ेश्ट बाद में वर्षा रितू कौन सी रितू है वर्षा रितू और वर्षा रितू का समय माने है तो वो क्या है वो है जून के बाद जून के बाद क्या है जुलाई क्या है जुलाई से कब तक जुलाई से सितंबर तक कब तक सितंबर सितंबर में मानसुन का प्रतिया वरतन काल माना जाते कि अगर का समय माने तो वह अक्टूबर से अक्टूबर से फर्वरी तक तब से अक्टूबर से फर्वरी तक अक्टूबर से फरवरिता ठीक है यह है सीध रितु का समय अब बात करें ग्रीशमे रितु में तो ग्रीशमे रितु में क्या है गर्मी पड़ती है ग्रीशमे रितु में गर्मी तेंप्रेचर ओसर टेंप्रेचर राजयस्थान का कितना माना जाता है 30 से 40 ही 30 से 40 डिग्री 30 से 40 Dé année ठीक है और अब राजयस्थान में वर्थमान में कितना लगबर 60 से 50 कितना 40 से 50 डिग्री कि यहां तक पहुंग जाता है और इस थाल दो 50 से भी उपर गया है यह दो तीन चे टरह से जैसल मेरे फ़लो दी यह बाढ़ मेरे इसमें कहां तक पहुंग जाता है 50 से उपर भी तो छैसल मेरे फलो दी बार्ड में चूरुआ वाला चहतर यह यहां पर क्या है पचास से उपर भी पौंजा ठीक है यहां पर पचास डिग्री कभी कभी ने लिनी 50 से उपर भी पौंजा ठीक है चाला हो गया रित्वे तीन पहली है ग्रिश्म रितू दूसरी है वर्षा रितू पीसरी सीत रितू नाइक्स्ट अरव सागरिये अरव सागरिये मांसुन साका से राजस्तान के किस भाग में अधिक वर्षा प्रावत होती है राजस्तान के किस बाग में अगर बाग की बात करें किस बाग में उत्री राजस्तान पूरी राजस्तान पस्चिम राजस्तान या दक्षिनी राजस्तान राजस्तान के किस बाग में अरव सागरिये मांसुन की साका से वर्षा होती है अरव सागरिये मांसुन की साका परवेस प्रव्यस कहां से होता है बांसवड़ा से अरब साग्रिय मांसुन की साका का प्रव्यस अरब साग्रिय मांसुन की साका प्रव्यस की बात करें तो बांसवड़ा कहां से प्रव्यस बांसवड़ा अब जब बहांसवाड़ा से प्रवेश करती है तो सर्वादिक वर्षा कहा करेगी इसी चेतर में बहांसवाड़ा किस चेतर में दक्षिनी राजस्तान किस चेतर में दक्षिनी राजस्तान तो सर्वादिक वर्षा अगर सर्वादिक वर्षा की बात करें तो वो है दक्षिनी राजस्तान सर्वादिक वर्षा वो है दक्षिनी राजस्तान ठीक है और राजस्तान में पर्वेस के इसाब से सरु परतम इसी मांसुन का पर्वेस होता है राजस्तान में सरु परतम सरु परतम इसी मांसुन की साका का पर्वेस होता है इसी मांसुन की साका का पर्वेस होता है अगर वर्षा की तो सर्वादिक वर्षा है वो बंगाल की खाड़ी की मानसुन से होता है सर्वादिक वर्षा किस से होते हैं बंगाल की खाड़ी साका से बंगाल की खाड़ी किसा का से ठीक है यह हो गए चला अगला प्रस्ट राजस्तान के एक भोतिक विबा के बारे में निम्न तत्ये दिये गए यह जो तत्ये एक भोतिक प्रदेश के बारे में दिये यह राजस्तान का सरवादिक जन गनत्व वर सबसे उपजव परदेश है यहां राजस्तान की लगबग 40% जन संग्या निवास करती है कितनी 40% जन संग्या निवास करती है कि यह चंबल बनास बांगा उनकी सायक नतियों द्वारा नीर्मित है इस बाग में 56 का मैदान कौन सा 56 का मैदान भी सामिल है तो अपन किस बोतिक विबाग की बात करें पस्चिम मुरुस्तली प्रदेश रावली प्रदेश दक्षिन पूर्वी पठारी प्रदेश या पू मेदान तो यह क्या है चपन गाओं चपन गाओं वे चपन नदी नालों का समूद नालों का समूद ठीक है यह कहां पर बासवाड़ा वे परताब गए इस्थित्थ चपन का वे दान का बासवाड़ा वे परताब गए किसमें बासवाड़ा वे परताब गए अच्छा कौन सा बेसिन है यह चपन का जो मेदान है इसको माही बेसिन कौन सा माही बेसिन के नाम से जाना ठीक है तो ये कौन सा प्रदेश हो गया कौन सा हो गया पूर्वी मेदानी प्रदेश कौन सा हो गया पूर्वी मेदानी प्रदेश नेक्स्ट अगला प्रस्ट निम्न लिकित वाकियों में से थार मुरुस्तल की विसेश्ता इसकी थार मुरुस्तल की विशेश्ता हो रही है उन्हें बताई है यानि इन में से कौन सा ऐसा जो पूट है वो थार मुरुस्तल के बारे में यह पस्तिम मुरुस्तल है बाह के बारे में बता रहा है यह विशु का एक मातर जीवन्त मुरुस्तल है थार का मुरुस्तल इसके पसु गनतो वाला मुरुष्टल है ठीक है फिर देखो ये विशू की सबसे विशू का सबसे दनी मुरुष्टल कहला ता आगे बाड मेर जैसल मेर वे बिकानेर में इस तीतर रेतीले मुरुष्टले वाग को रावली नहीं बारतिय महा मुरुष्टल कादत कौन सा पूट सही केवल एक वे तीन केवल एक वे तीन केवल तीन वे चार केवल एक दो वे तीन या फिर एक दो तीन चार यानि चार उकतन सत्य थार मुरुष्टल ठीक है कौन सा थार मुरुष्टल के बारे में थार मुरुष्टल इसके बारे में ठीक है कौन सा कतन चारोई कतन इसमें सत्य चारोई कतन सत्य यह विश्व का एक मातर जिवन्त मुरुस्तल है ठीक है यह सरवादिक यह जो थार मुरुस्तल है यह विश्व में सरवादिक जन्संग के वाला मुरुस्तल और सरवादिक जन्संग के गनत्व वाला मुरुस्तल भी ठीक ह विष्व का इनी विषेस्तां के कारण इसे विष्व का सबसे धनी मुर्ष्थ लुख का जाता है सर्वाधिक जेवी विवित्ता वाला मुर्ष्त्र लेग जंसंडи गनतू वाला मुरुष्थल लेगे idag जाता वर अगर पुछे वार्थिय मा मुरुष्तल === то यह चेत्र कहा है बाड मेर जैसल मेर बिकाने के जो रेतिले मुरुस्तिले बागे उसे बारतिय माम मुरुस्तल के नाम से जाना अब एक है तार मुरुस्तल के बारे में रुक्स परदेश यानि मुरुस्तिले परदेश को रुक्स परदेश किसने का किसने का इस्वरी परशाद किसने का इस्वरी परकाश ठीक है हो गया चल आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगली क्लास में तब तक के लिए राम आज कि अढसे नह एख को बिलते हमा किसने का एधना ही